Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम देखें ये बेस बनाने वाले हैं। ये मैं डबल जीरो साइज के कान्हा जी को पहना रही हूँ, जीरो साइज नहीं है। मैंने वीडियो के एंड में हर चीज़ आपको डिटेल में समझाई हुई है कि डबल जीरो और जीरो में क्या अंतर है। यहाँ तक कि मैंने इसे मेजर करके भी दिखाया हुआ है कि विग्रह की लंबाई आप देखें कितनी है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग रखे रहते हैं डबल जीरो साइज़ के और उनको लगता है कि उनके कान्हा जीरो साइज़ के हैं, क्योंकि सबको यही पता होता है कि जीरो साइज़ सबसे छोटी साइज़ होती है और उनको यही लगता है कि जीरो साइज़ के हैं कान्हा। तो ये देखिए, ये डबल जीरो साइज़ है, जीरो साइज़ से भी छोटे कान्हा हैं ये। मैंने वीडियो के एंड में आपको हर चीज़ डिटेल में समझाई हुई, वीडियो आप पूरी देखिएगा, आपको अच्छे से समझ आएगा। देखिए हम यहाँ पे इस तरह से बेस पहना लेंगे। और ये सभी कान्हा जी लोगों की मैं ना ही पूजा सेवा करती हूँ और ना ही ये इन्हें मैं सेल करूँगी। ये सभी लोग को मैंने सिर्फ वीडियो के लिए ही रखा हुआ है, इसीलिए मैं इसे वुडन के ऊपर बिठा देती हूँ। आप लोग कमेंट करते हैं, इसीलिए आप सारी वीडियो में क्लियर कर देती हूँ। ये देखिए, ये मैंने बांध दिया है। डोरी थोड़ी सी लंबी हो गई है हमारी, तो डोरी छोटी कर लेंगे। और ये देखिए, ये मेरे हाथ में ही आ जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कितना छोटा सा बेस मैंने बनाया हुआ है। बहुत इजीली आप भी बना सकते हैं और अपने कान्हा जी को पहना सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। ये देखिए, ये हैं जीरो साइज़ के कान्हा जी। तो जीरो साइज़ के कान्हा की भी मैंने बनाई हुई है वीडियो, जल्दी ही अपलोड करूंगी। और जितने भी साइज का है सभी का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रही हूँ, आप जाके चेक कर लीजिएगा। मैंने छोटे से लेके बड़े तक का बेस आपको बताया हुआ है, तो आप चेक कर लीजिएगा एक बार। और अगर आपको किसी भी और साइज की ज़रूरत होगी बेस की तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं और भी साइजेस आपको बना के दिखा दूंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया हुआ है। ये देखिए गाइस, सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये बुकरम का पीस लिया है। अगर मैं आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई बताऊं तो देखिए, ये इधर से भी हमारा चार इंच है और इधर से अगर आप मेजर करते हैं तो ये भी हमारा चार इंच है। मैंने यहाँ पे चार इंच लंबाई चौड़ाई का बुकरम का पीस लिया है। इसके पीछे मैंने ये देखिए अस्तर का फैब्रिक प्रेस करके चिपका दिया है। हमें क्या करना है, इसे एक बार यहाँ से मोड़ना है, ये देखिए, और उसके बाद हम इसे यहाँ से मोड़ेंगे इस तरह से। दो बार हमें इसे मोड़ना है, अच्छे से आप बराबर करके मोड़िए। ये देखिए, इस साइड हमें ऐसे चार पीसेस मिल रहे हैं और यहाँ पे हमारा देखिए प्लेन है। तो हम ये वाली साइड हमारी ऊपर की रहेगी, ये नीचे की साइड रहेगी और यहाँ ऐसे गोलाई में मार्क लगाएंगे। तो कितने पे मार्क लगाना है, यहाँ हमें दो इंच पे मार्क लगाना है। देखिए लास्ट में हमारा दो इंच आ रहा है, तो इस तरह से ये ऊपर इसकी कोनाई पे सेट करके रखेंगे और यहाँ हम दो इंच का मार्क इस तरह से लगा लेंगे। ये ऊपर की साइड अच्छे से हमारी यहाँ पे देखिए कोनाई अच्छे से सेट हो जाए इंच टेप की, और फिर हम दो इंच का मार्क लगाएंगे इस तरह से। अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको ये ड्रेस बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत इजीली आप बना लेंगे। ये देखें, और बहुत ही खूबसूरत सी हमारी ये जो ड्रेस है वो बनके रेडी होती है। ये इस तरह से देखिए, यहाँ पे हमारा दो इंच आ रहा है। अब हमें क्या करना है, इसे पूरे को मिला लेना है। ये इस तरह से यहाँ पे सभी मार्क को आपस में मिला देंगे। और आपस में मिलाने के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ ऊपर की साइड हम इस तरह से हाफ इंच से एक पॉइंट कम का मार्क करेंगे। ये यहाँ पे ऐसे हाफ इंच से एक पॉइंट कम है, आप देख सकते हैं आधी इंच ये है और यहाँ तक मैं मार्क इसे कर रही हूँ। तो इस तरह से हमें यहाँ पे मार्क कर लेना है कमर के लिए। तो ये देखिए, ये हमारी छोटी सी कमर आ जाएगी। बस अब हम इसे कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमें इस तरह से इसे कट कर लेना है। मैंने आपको कई सारे साइज में बेस बनाना बताया हुआ है। जैसे मैं आपको आज डबल जीरो का बता रही हूँ, ऐसे ही मैंने आपको रेड कलर में जीरो साइज में बताया है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी जितनी भी साइज का मैंने बनाया है सभी साइज का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। ये देखिए कितना छोटा है, ये देखिए काफ़ी छोटा सा है हमारा ये। तो चलिए इतना काम हमने कर लिया। अब हमने यहाँ पे ये अस्तर का फैब्रिक लिया हुआ है, ये देखिए इस पे हम इसे ऐसे रखेंगे और चारों साइड से हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा रखते हुए कट कर लेना है। एक साइड तो हमारा अस्तर का फैब्रिक लगा ही हुआ है, दूसरी साइड हमारा नहीं है, तो दूसरी साइड से भी हमें इसे लॉक करना होगा। तो इस तरह से यहाँ पे जो अस्तर आ रहा है एक्स्ट्रा कट कर, कट कर दूंगी और अब हम इसे सिलेंगे। कैसे सिलना है ये देखिए, इस तरह से ऐसे रखेंगे और रखने के बाद यहाँ पे ऐसे मोड़ के सिलाई लगाएंगे चारों साइड से, पूरे राउंड पे हमें लगाना है। चलिए लगाती हूँ। ये देखिए हमने सिल दिया। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से ऐसे मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद यहाँ पे ऐसे नाखून लगाएंगे और ये देखिए हमने जहाँ नाखून लगाया है उसी की इस साइड से ऐसे सिलाई लगाते हुए पूरे राउंड पे लगा के हाँ उतार देंगे सिलाई को। चलिए करती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया है। अब दोनों सिलाई के बीच से हम इसे कट कर लेंगे, ये इस तरह से देखिए कट कर दिया। और यहाँ जो एक्स्ट्रा हमारा है ये अस्तर का फैब्रिक वो हमें हटा देना है कट करके। अब हमारा जो मेन बेस है वो रेडी हो गया है। मैंने यहाँ पे ये अब ये फैब्रिक ले लिया है नेट का। इसकी लंबाई मैंने रखी है पैंतालीस इंच और चौड़ाई देखिए हमारी ये बहुत ज़्यादा है। इसे हमें सिर्फ हाफ इंच एक्स्ट्रा रखना है, बट एक इंच एक्स्ट्रा है तो हम क्या करेंगे, इसे कम कर लेंगे इसकी चौड़ाई को। इसे मैं मोड़ के कम करती हूँ, फिर हम इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए हमने इसे पतला कर लिया है। अगर मैं आपको अब मेजर करके दिखाऊं तो ये देखें इससे हमारा हाफ इंच के करीब में एक्स्ट्रा है। लंबाई हमारी पैंतालीस इंच है। हमें क्या करना है, इसे सिलना है। किस तरह से सिलेंगे ये आप देखिए, यहाँ पे हमें ऐसे प्लेट बनानी है, ऐसे बहुत चौड़ी चौड़ी नहीं बनाएंगे।
ऐसे एक दूसरे के ऊपर चढ़ाते हुए हम यहाँ पे प्लेट बनाएँगे इस तरह से। तो चलिए मैं यहाँ पे प्लेट बनाती हूँ, पूरा आपको दिखाऊंगी डिटेल में अच्छे से। ये देखिए, ये इस तरह से हमने सिलाई लगा दी। फिर हम बैक पे जाएंगे, लॉक कर लेंगे सिलाई को। अब देखिए जो ही यहाँ हमारी लास्ट प्लेट स्टिच हो रही है, सुई हमारी इस तरह से अंदर गई। अगर हम पीछे से उठा के इसे खींचेंगे भी तो भी ये निकलेगा नहीं हमारा। ये ऐसे करके हम इसे पूरा सिलेंगे। देखिए मैं इसी के अंदर अपनी पूरी फ्रिल बनाते चली जा रही हूँ, ये ऐसे करके। यहाँ पे मैं पाँच छः फ्रिल बना रही हूँ। अगर आप बिगनर हैं तो आप इतनी फ्रिल नहीं बना पा रहे हैं तो आप तीन तीन फ्रिल बना लीजिए या दो दो। अब देखिए फ्रिल बनाने के बाद हम ऐसे आगे की तरफ इसे धक्का देंगे। जब धक्का देंगे तो ये थोड़ी सी और घनी हो जाएगी। बस उसी पे हमें सिलाई लगा देनी है। ये देखें, ये इस तरह से हम इसे सिल देंगे। बहुत इजी है गाइस, बहुत ही इजी। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इतना आसान तरीका मैं आपको बता रही हूँ। ये देखिए फिर से मैंने यहाँ पे पाँच छः प्लेट बनाई, उंगली रख के इसे हल्का सा प्रेस करके और सिल देंगे। ऐसे ही हमें अपनी पूरी फ्रिल बना लेनी है। चलिए बनाती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसकी फ्रिल जो है वो बना दी है। अगर मैं आपको इसकी कमर बताऊं कि हमने अपने फैब्रिक को इकट्ठा करके कितने इंच में किया है, तो देखिए लगभग हमारा तीन इंच में आया है। हमें अब क्या करना है, यहाँ पे देखिए इस तरह से ऐसे रखेंगे, ये इसे हम पूरे राउंड पे ऐसे करके सिलेंगे। तो हमें कहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है, देखिए यहाँ से ऐसे सिलाई स्टार्ट करनी है, पूरे राउंड पे सिलना है। उसके बाद दूसरे साइड वाला फैब्रिक सिलते हुए यहाँ पे आ जाना है। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। बहुत इजी तरीका है ये बेस बनाने का, बहुत आसानी से आप बना सकते हैं। ये देखिए सिलने के बाद हम नीचे आ गए हैं। बस अब नीचे हमें क्या करना है, यही अपनी फ्रिल को ऐसे हल्का हल्का सा सेट करके, सेट क्या करना है, ये देखिए सेट है। ये नेट का फैब्रिक बहुत अच्छा होता है, ये हमारी शाइनिंग वाली नेट है। अगर आपको इस तरह का फैब्रिक नहीं मिल रहा है मार्केट में तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम होगी सिलने में, तो अगर मिलता है तो ले लीजिए और नहीं मिलता है तो आप मुझसे भी परचेज कर सकते हैं। आप मुझे seven two three seven eight six two four three nine बहत्तर सैंतीस छियासी चौबीस उनतालीस पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। अब चलें यहाँ पे हम नीचे की साइड से इसे सिल देते हैं पूरा। ये देखिए हमने सिल दिया। सिलने के बाद हम इसे उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद इसकी ये जो कमर है यहाँ पूरे राउंड पे हम एक बार सिलाई लगाएंगे, क्योंकि हम कितनी भी अच्छे से सिलाई लगाएं, देखिए यहाँ पे हमारी थोड़ी सी सिलाई छूटी हुई है, तो एक बार पूरे राउंड पे सिलाई लगा के और यहाँ से भी हम एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे, साइड से भी और बाहर बाहर से भी। तो चलिए मैं इसे सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है।
ये देखिए हमने इसे सिल दिया। आप देखिए कितना फिनिशिंग से हमारा आ गया है। अब हमने यहाँ पे टिश्यू रिबन लिया है। टिश्यू रिबन की हेल्प से हम इसकी साइड्स जो है वो लॉक कर देंगे, इधर से भी और इस साइड से भी। चलिए करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमारा ये दोनों साइड से लॉक हो गया है। अब मैंने यहाँ पे और एक पट्टी ली है। हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद एक बार और मोड़ना है और उल्टी साइड से हम इसे रख के सिलेंगे। और ये पट्टी कैसे कट करेंगे इसकी डिटेल वीडियो मैंने शेयर की हुई है, उसका लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। वहाँ पे मैंने ने, सिर्फ नेफा लगाना ही आपको बताया है, तो आप जरूर चेक कर लीजिएगा अगर आप बिगनर हैं तो। चलिए इसे मैं सिल देती हूँ। सिलाई को लॉक जरूर करें। ये देखिए यहाँ पे हमने सिल दिया। सिलने के बाद हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा रख के कट कर लिया है। अब हम इसे फ्रंट पे लेके आएंगे। फ्रंट पे ले आने के बाद जो हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा है उसे इस तरह से मोड़ना है। मोड़ने के बाद ऊपर से भी इसे ऐसे मोड़ेंगे क्योंकि हमने इसकी चौड़ाई अधिक ली है अपने नेट की। अब हमें यहाँ पे डोरी रखनी है और डोरी रखने के बाद इसे हम इस तरह से ऐसे पलट के सिल देंगे। सिलाई लगाते वक्त अपनी सिलाई को लॉक जरूर करिए और दूसरी चीज़, डोरी के ऊपर से सिलाई नहीं लगानी है। चलिए सिल देती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे स्टिच कर दिया है। अब मैंने यहाँ पे चोली के लिए फैब्रिक ले लिया है। चौड़ाई मैं आपको बताऊं तो मैंने रखी है ढाई इंच और लंबाई हमारी नौ इंच है, बहुत ज़्यादा है। अभी हम इसे छोटा कर लेंगे। देखिए इस तरह से इधर से मोड़ना है, फिर इधर से मोड़ना है और उसके बाद एक दूसरे के ऊपर हम रख के इसे सिल देंगे। हमें बहुत चौड़ी चोली नहीं चाहिए, हमारे छोटे से ही कान्हा जी ही हैं। तो चलिए यहाँ पे इसे मैं मोड़ के और सिलाई लगा लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो कट कर दिया है। इसकी लंबाई हमने रख ली है छः इंच। हमें क्या करना है, ये देखिए मैंने गोटा पट्टी वाली लेस ली है, इसे रख के यहाँ पे सिल दूंगी। चलिए सिल लेते हैं। सिलाई के ऊपर से ही रख के सिल देंगे। ये हमारा सिल गया है। अब हम इसे इस तरह से ऐसे डबल करेंगे और डबल करने के बाद यहाँ सेंटर से कट कर देंगे। सेंटर से कट करने के बाद यहाँ पे हमें तिरछी सिलाई लगानी है थोड़ी दूर। जब लगाएंगे तो ये ज्वाइंट होगा। इसे हम खोल के यहाँ पे अपनी गोटे पट्टी वाली लेस रख के सिल देंगे डोरी के लिए, तो ये हमारी चोली भी कंप्लीट हो जाएगी।
ये देखिए, ये हमारा हो गया है रेडी। ये रहे हमारे डबल जीरो साइज के कान्हा जी। अगर मैं आपको यहाँ पे इनकी लंबाई बताऊं तो ये देखिए, ये एक दशमलव सात पाँच इंच लंबे हैं। मीन्स हमारा डेढ़ इंच और दो इंच के बीच में जो आता है उतना। ये जीरो साइज नहीं है, मैं आपको एक बार फिर से क्लियर करती हूँ, ये हमारे डबल जीरो साइज है। जीरो साइज के कान्हा इनसे बड़े होते हैं, लगभग दो दशमलव दो पाँच इंच लंबाई होती है उनकी। मैंने जीरो साइज के लिए भी देखिए बनाया हुआ है। ये देखिए, ये रहे हमारे जीरो साइज के कान्हा। इनमें और इनमें काफ़ी अंतर है। और एक नंबर अगर आपको ये लग रहे हो तो एक नंबर इनसे भी बड़े हैं। मैं आपको एक नंबर की भी दिखाती हूँ। ये देखें, ये है हमारे एक नंबर के कान्हा। तो चलिए मैं अब ये जो बेस है वो पहना के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे डबल जीरो साइज का बेस पहना दिया है और रेड कलर वाला जो है हमारा जीरो साइज का है। तो आप भी इसे इजीली बनाइए और अपने कान्हा जी को पहनाइए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।